हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे Paytm ऐप को यूज़ कर सकते हो। इसका मतलब यह है कि आप कैसे Paytm ऐप से किसी को भी पैसे भेजोगे, या फिर आप Paytm से फास्टैग करोगे, या फिर आप Paytm से मोबाइल रिचार्ज करोगे, या फिर आप Paytm से इलेक्ट्रिसिटी बिल भरोगे। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो देखो, अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे Paytm ऐप से किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र करोगे या फिर मोबाइल रिचार्ज करोगे, तो बहुत आसान सा तरीका है जिससे कि आप ये सब कुछ कर सकते हो। चलो, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो अगर आपने Paytm का अकाउंट नहीं बनाया होगा तो आपको Paytm account बना देना है। अब आपको जानना है कि Paytm account आप कैसे बना सकते हो, तो आप इस वाले वीडियो को देख लेना। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप Paytm use kaise करोगे। उसके लिए आपको सबसे पहले तो Paytm ऐप को ओपन कर देना है। अब Paytm ऐप ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो, अभी अगर आपने किसी भी दुकान से कुछ भी खरीदा है और अगर आपको उसे पैसे भेजने हो तो आप कैसे भेज सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। देखो, आपने देखा होगा कि दुकानों में आजकल सभी दुकानों में स्कैनर आता है। तो आपको क्या करना है, कुछ इस तरीके का स्कैनर आपको दिखाई देगा। अब अगर आपको पैसे भेजने होंगे तो आपको स्कैन एंड पे वाला ये वाला जो ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करना है। आपको इस पर क्लिक करने के बाद दिखाई देगा ये स्कैन एनी क्यूआर कोड, तो आपको उस दुकान का जो क्यूआर कोड होगा उसे स्कैन कर देना है। अब जैसे आप स्कैन करोगे तो आपको ऑप्शन दिखाई देगा कि आपको कितने पैसों को भेजना है, और उसके बाद में आपको ऑप्शन दिखाई देगा कि आपका यूपीआई पिन क्या है। जैसे ही आप आपके यूपीआई पिन को एंटर करोगे तो उतने पैसे जो है आपके बैंक से उस बैंक में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो अब मैं आपको बता दूं कि आप कैसे किसी भी मोबाइल नंबर पे पैसे भेज सकते हो। तो देखो, अगर आपको किसी को भी पैसे भेजने हैं और आपके पास उसका मोबाइल नंबर है तो फिर आप कैसे उसे पैसे भेजोगे, उसके लिए आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखा देगा टू मोबाइल का। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो टू मोबाइल का ऑप्शन है ना, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे टू मोबाइल वाले ऑप्शन पे, तो अभी देखो, अभी आपके कॉन्टैक्ट में जितने भी नंबर्स होंगे वो सारे नंबर्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। या फिर अगर आपको सर्च करना होगा तो यहाँ पर सर्च का भी ऑप्शन है, तो आप सर्च करके भी उस कॉन्टैक्ट नंबर को या फिर उस मोबाइल नंबर को पैसे भेज सकते हो। तो यहाँ पर हम सर्च कर देते हैं। देखो, आपने कॉन्टैक्ट्स में जो भी मोबाइल नंबर को सेव किया होगा बस आपको उसे सर्च कर देना है, या फिर आप डायरेक्टली मोबाइल नंबर सर्च करोगे तो भी आपको आएगा। तो देखो, अब मैंने इस वाले नंबर को सर्च कर दिया है, हम इस पर क्लिक करते हैं। अब जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको उसका नेम और सारी डिटेल्स दिखाई देगी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा पे नाउ का ऑप्शन और नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा एंटर अमाउंट और मैसेज। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ये वाला जो ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अमाउंट एंटर कर देनी है। सपोज अगर आपको फिफ्टी रुपीज़ भेजने हैं, हंड्रेड रुपीज़ भेजने हैं, तो यहाँ पर आपको अमाउंट एंटर कर देनी है। सपोज हमने यहाँ पर जो है टेन रुपीज़ कर दिया है। अब आपको यहाँ पर ये जो पे वाला ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि रुपीज़ टेन ओनली, और टेन रुपीज़ आ चुका है। नीचे की तरफ आपका bank account आ चुका है। अब उसके नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा पे सिक्योरली टेन रुपीज़। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि आपको आपका जो यूपीआई पिन होता है ना, उसे एंटर कर देना है। अब जैसे आप आपके यूपीआई पिन को एंटर कर दोगे तो फिर आपके जो टेन रुपीज़ है वो सेंड हो जाएगी।
अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके पास सामने वाले का जो है bank account है तो आप bank account से कैसे पैसे भेज सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, देखो यहाँ पर आपको और एक ऑप्शन दिखाई देगा टू बैंक वाला, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो अभी आपको यहाँ पर बहुत सारी डिटेल्स दिखाई देगी, enter bank account details, to self account, enter mobile number. तो आपको क्या करना है, ये जो एंटर bank account details है ना, इस पर क्लिक करना है। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आपके पास जिसके भी बैंक डिटेल्स होगी, यानी कि आपका bank account का नंबर होगा, उसका नेम होगा, उसका आईएफएससी कोड होगा, वो सर्च कर देना है। सपोज यहाँ पर मेरे पास जिसका भी bank account detail है उसका bank account है बैंक ऑफ बड़ौदा में, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो अब आपके पास जो भी उसका bank account number है वो आपको यहाँ पर लिखना है। उसके नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा आईएफएससी कोड, तो आपको यहाँ पर उसका आईएफएससी कोड लिखना है। उसके बाद में आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपको उसका नेम दिखाई देगा। फिर एक बार आपको यहाँ पर जो है यूपीआई पिन को एंटर करना होगा और उसके बाद में फाइनली आप जो है पैसे भेज सकते हो। और अब अगर आपको कोई मोबाइल रिचार्ज करना है या फिर लाइट बिल भरना है या फिर आपको फास्टैग का रिचार्ज करना है तो उसके ऑप्शंस आपको नीचे की तरफ दिखाई देंगे और ऑप्शंस के लिए आप व्यू मोर पे क्लिक कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.